Welcome to Sarika kitchen recipe. मैं आज बनाने जा रही हूँ karele ki bhujiya. bharva Karela तो बहुत बार खाए होंगे और मेरे चैनल पे डाला हुआ भी है। और अगर आप karele ki bhujiya बनाना चाहते हैं तो इस तरह से बनाएंगे तो आपको एकदम कड़वा नहीं लगेगा। तो करेले को हमें गोल गोल कट कर लेना है, जिस तरह से मैं कट कर ले रही हूँ। तो इसी तरह से आप भी करेले को गोल गोल कट कर लें। इसमें बस एक चीज़ डालेंगे जिससे Karela कड़वा नहीं लगेगा। तो ज़्यादा मोटा हमें नहीं कट करना है, पतला पतला कट करना है। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो इसी तरह से सारे करेले को कट कर लेना है। सारे करेले को मैं कट कर ली हूँ। अब इसे अच्छी तरह से धो लेना है। तो Karela मैं अच्छी तरह से धो ली हूँ। अब इसमें डालने के लिए हमें चाहिए प्याज। तो जितना Karela है उतना ही प्याज चाहिए। तो एक Karela 300 ग्राम है तो हमें प्याज भी 300 ग्राम ही चाहिए। Karela के बराबर प्याज रहेगा तो Karela का कड़वाहट कम जाएगा। अब हमें एक कढ़ाई गर्म कर लेना है और उसमें डाल देना है सरसों का तेल। Karela का bhujiya सरसों तेल में ज़्यादा अच्छा बनता है तो इसीलिए सरसों तेल ही डालें और उसमें थोड़ा सा जीरा डाल दिए हैं। अब इसमें Karela डालकर Karela को फ्राई कर लें। Karela को हमें अब चला लेना है, तो अच्छी तरह से इसे चला लें। karele ki bhujiya में ज़्यादा मसाला नहीं डलाता है, बस हल्दी और नमक डालना है। तो इसे चलाने के बाद इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी डाल देंगे। तो मैं एक छोटा चम्मच हल्दी डाल दे रही हूँ और इसमें नमक डाल देना है। तो नमक इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डलाता है, जितना आप खाते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा डालें। अब Karela को हमें फ्राई करना है, तो इसे अच्छी तरह से चला लें और चलाकर इसे ढक देना है और करेले को ढक कर इसे पकने देना है। तो Karela को मैं अब ढक दे रही हूँ और ढक कर इसे धीमी आंच पर छोड़ देना है पाँच मिनट। तो देखिए ये अब अच्छी तरह से कुक हो गया है, लेकिन अब इसे क्रिस्पी करना है। तो करेले को चलाते हुए क्रिस्पी कर ले, जिसका कलर देखिए चेंज हो गया है। Karela लगभग फ्राई हो गया है। तो सेवेंटी परसेंट फ्राई हो जाए तब इसमें प्याज डालें। फ्राई हो गया तो इसमें मैं प्याज डाल दी हूँ। प्याज डालकर इसे चलाते रहें। तो चलाते हुए Karela को क्रिस्पी करना है। अब इसमें हमें डाल देना है थोड़ा सा थोड़ा सा आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर डालने से Karela का कड़वाहट कम जाएगा और एक खट्टापन रहेगा तो टेस्टी भी लगेगा। तो करेले को चलाते हुए इसी तरह से फ्राई कर लें। जितना क्रिस्पी आपको भुजिया चाहिए उतना क्रिस्पी कर लें।
तो मैं इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी, करेले को जलाऊँगी नहीं और प्याज को बस गोल्डन ब्राउन ही करूँगी, ज़्यादा इसे नहीं जलाऊँगी, जिससे ज़्यादा कुक करने से भी Karela कड़वा हो जाता है। कम पकाएंगे तो Karela कड़वा नहीं होगा, इसलिए मैं इसे इतना ही कुक करूँगी जिससे एकदम भी कड़वा नहीं लगेगा। तो मैं तो ये सब्ज़ी एकदम कड़वा नहीं लगेगा। ज़्यादा कुक करने से भी Karela कड़वा लगता है। तो इस तरह से एक बार बनाकर ज़रूर देखें। तो मैं यहाँ पर गैस बंद कर दी हूँ, क्योंकि मुझे इतना ही फ्राई Karela अच्छा लगता है। ज़्यादा फ्राई हो जाता है तो ये कड़वा हो जाता है। अगर इस तरह से एक बार आप भी बनाएंगे तो आपको भी बहुत पसंद आएगा। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताएं। अच्छी लगी हो तो Like करें, शेयर करें।